हमारा आज का टॉपिक होने वाला है 2020 की best selling 10 car of year 2020, जहाँ पे हाफ ईयर लॉकडाउन था, हाफ ईयर कोरोना चल रहा था, वहाँ पे इस ईयर में सबसे ज़्यादा हर ऑटोमोबाइल कंपनी ने ग्रोथ की है। जैसे मुझे टाटा का पता है इसलिए टाटा का बता दे रहा हूँ। टाटा ने 108% की ग्रोथ की, हर ऑटोमोबाइल कंपनी ने ग्रोथ की है, हर ऑटोमोबाइल कंपनी का डिग्रेडेशन हुआ है। देखते हैं फिर इन 2020 की top 10 best selling car. पहली है मारुति स्विफ्ट। ये कार का नाम ही मत लो यार, ये तो टॉप सेलिंग लिस्ट से उतरने का नाम नहीं लेती। फर्स्ट पे फर्स्ट पे है, कभी भी इतने जब से लॉन्च हुआ है तब से डाउन इसका काम हुआ ही नहीं है, फर्स्ट पे ही है अभी तक। देखते फिर इसके फीचर्स और बाकी कुछ। इसे 4.1% रेटिंग मिली है by customers. Maruti Swift start होती है 5.19 लैक्स टू ऑनवर्ड। 1197 सीसी का इंजन आपको मिल जाता है, 21.1 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज है। पेट्रोल इंजन मिलता है वो भी बी एस सिक्स के साथ। स्विफ्ट में आपको स्पोर्टी लुक तो बहुत मिल जाएगा, फन टू ड्राइव गाड़ी है पूरी की पूरी। आपको इसमें बहुत अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि इंटीरियर में बहुत अच्छी जगह है, इंटीरियर भी अच्छा है, और आगे के हेडलैम्प, आगे की ग्रिल होगी, बहुत ही स्पोर्टी लुक देती है। उसके एलॉय व्हील्स हो गए, उसका जो बेस मॉडल से जो अच्छे अच्छे फीचर्स मिलना शुरू हो जाते हैं वो उसका एक अच्छा है, वो उसका एक बेस्ट फीचर है, मतलब बेस्ट लक है उसके गाड़ी का। देखते हैं अगली कार कौन सी है, वो भी है मारुति की तरफ से अल्टो। अल्टो भी एक बहुत ही गुड लुकिंग और बहुत ही अच्छी कार है। एंट्री लेवल सेगमेंट की हैचबैक है ये मारुति की। इसका तो सेल बहुत ही अच्छा रहता है। हर मतलब ये कार आप कौन से भी सीज़न में देखो, ये टॉप थ्री के लिस्ट में तो होगी ही होगी, क्योंकि ये कार बहुत अच्छी है। इसका प्राइस रेंज तो बहुत कम है, आपको सीएनजी में भी मिल जाएगी और बहुत अच्छे प्राइसिंग में। जैसे कि इसके इंजन स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं, सेवन नाइन सिक्स सीसी का इंजन है, थर्टी वन पॉइंट फिफ्टी नाइन का किलोमीटर माइलेज है, केजी में मतलब सीएनजी में मिलती है ये कार, और इसकी प्राइसिंग जाती है two point forty nine lakhs onward. इसमें आपको स्पेस तो थोड़ा बहुत कम मिलेगा, प्राइसिंग के हिसाब से ही इसमें सब फीचर्स दिए गए हैं। मुझे तो लगता है अल्टो एक बहुत बेस्ट कार है। अगर आपको फर्स्ट कार लेनी है और आपका बजट बहुत ही टाइट है तो अल्टो के सिवाय कौन से भी कार में मत जाइए। थोड़ी बहुत सेफ सेफ्टी में मार खाती है, ठीक है, पर आपका बजट भी कम है तो ये सब अवॉइड करना ही पड़ेगा। थर्ड है मारुति बलेनो। बलेनो भी बहुत अच्छी कार थी, ये अभी तो मुझे राइट चॉइस नहीं लगती। चलिए देखते हैं फिर इसका प्राइसिंग शुरू होता है 5.63 लाख ऑनवर्ड्स, 4.2% रेटिंग है कस्टमर्स की, 1197 सीसी इंजन, 19.56 kilometre per litre mileage in petrol. मुझे तो नहीं लगता बलेनो पे जाना इस वक्त पे सही है, क्योंकि इस वक्त पे उससे अच्छे कॉम्पिटिटर्स मार्केट में तैयार है, जैसे कि अल्ट्रोज हो गई, होंडा जेज हो गई, वी डब्ल्यू पोलो हो गई। सबसे मेन पॉइंट तो बलेनो का ये आ जाता है। डिज़ाइन तो ठीक है अभी तक इतनी ओल्ड नहीं हुई है, पर उसका बिल्ड क्वालिटी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बोरिंग है, मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उसका इंटीरियर अभी बोर हो गया है, उसका इंटीरियर जैसे कि कंपैरिजन किया जाए अल्ट्रोज जेज वी डब्ल्यू पोलो से तो बहुत ही बोर हो गया है इसका इंटीरियर मुझे तो अभी ठीक ठाक नहीं लगता इसका इंटीरियर और इसका सबसे अवॉइडिंग पॉइंट मतलब है बिल्ड क्वालिटी यार, बहुत ही बोर हो गई है, बहुत ही। मतलब अभी ये सेगमेंट में फाइव स्टार लाने वाली क्रैश टेस्ट में कार है और कोई इस पर जा नहीं रहा है तो भी ये हाई सेलिंग लिस्ट में थर्ड नंबर पे लोग क्या सोच रहे हैं मुझे तो पता नहीं भाई। चलिए फिर देखते हैं हमारी फोर्थ कार। फोर्थ और नेक्स्ट कार होगी हमारी ग्रैंड आई टेन नियोस। ये भी बहुत अच्छी कार है। चलिए इसका रेटिंग देख लेते हैं। फोर पॉइंट थ्री रेटिंग है इसको कस्टमर की तरफ से। 5.12 लैक्स ऑनवर्ड से स्टार्ट होती है। 11.86 सीसी का इंजन है। 26.2 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज है। डीजल, पेट्रोल, सीएनजी तीनों ऑप्शन में मिल जाती है ये कार आपको। ये कार के लुक्स अभी अभी लॉन्च हुई है लुक्स, और इसका जो स्टाइलिंग है बहुत ही अच्छा है। एलॉय व्हील का स्टाइलिंग हो गया, लुक्स हो गए, जो इसका कलर कॉम्बिनेशन है ब्लैक रेड हो गए, बहुत ही अच्छी। इसका इंटीरियर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही अच्छा है, जैसे कि वाइट ब्लैक फिनिशिंग के साथ हो गए। इसमें आपको बहुत सारे वेरिएंट्स मिल जाते हैं, बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि first in segment wireless charging, ये सब आपको मिल जाता है, सी एन जी। उसके बाद आपको इस सेगमेंट में बहुत अच्छे फीचर मिल जाते हैं इसमें, जैसे कि आपको डी आर एल्स हो गए, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स हो गए, ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर जैसे फीचर्स मिल जाते हैं आपको इस कार में। उसके बाद आपको इस कार में सबसे बेस्ट इन क्लास फीचर मिल जाता है, जैसे कि वायरलेस चार्जिंग और वॉइस कमांड सिस्टम इस कार में मिल जाता है। ये भी थर्ड, ये कार आपकी फोर्थ है फुल 2020 में हाईएस्ट सेलिंग में। देखते हैं अभी नेक्स्ट वैगनआर। वैगनआर तो मारुति सुजुकी की तरफ से ही ये तो 4.45 लाख से चालू हो जाती है। 19.97 सीसी का इंजन, 20.52 किलोमीटर का पर लीटर माइलेज, पेट्रोल और सीएनजी में मिल जाती है। वैगनआर बिलोंग्स इट्स, उसके वैगनआर को जो अभी सेल मिल रहा है उसके पहले के मॉडल्स की बदौलत पे मिल रहा है, क्योंकि जो इसके पहले के मॉडल्स ने कमाई करके रखी है मार्केट में उसके बदौलत पे ये चल रहा है। मुझे तो लगता है क्योंकि इसका जो सेल है हाई पे ही रहता है। कभी पहले के मॉडल ले लो, अभी के मॉडल ले लो, सब हाई पे इसका सेल है, क्योंकि इसके पहले के मॉडल पे जो रिलायबिलिटी थी वही मारुति वालों ने काबिल करके दिखाई है ये मॉडल पे। इसलिए मुझे तो लगता है मारुति का वैगनआर का सेल तो कभी उतर नहीं पाएगा, क्योंकि ये अभी सीएनजी में आ गई है, एवरेज बढ़ गया है, 26.2 किलोमीटर का एवरेज मिल रहा है कार को, क्या चाहिए भाई और। हाँ, उसके बाद वैगनआर में आपको बहुत अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि automatic driving mode, sorry automatic car आ जाती है पूरी। उसके बाद आपको जो फीचर्स अल्टो में नहीं मिलते और स्विफ्ट पे नहीं जाना है, पर अल्टो और स्विफ्ट के बीच में चाहिए तो वैगनआर आप उठा सकते हो बिंदास, इसलिए वैगनआर का सेल हो रहा है। देखते हैं फिर हमारी सिक्स्थ कार जो एसयूवी सेगमेंट से बिलोंग करती है, किया सेल्टॉस किया सेल्टोस भी एक बहुत ही अच्छी कार है। किया सेल्टोस में आपको फीचर्स तो ब्रांड मिल जाते हैं। इसकी प्राइसिंग का देखते हैं nine point eighty nine lakh से ऑनवर्ड चालू होती है। Fourteen point ninety three C का इंजन मिल जाता है। Seventeen point eight kilometre mileage पे डीजल और पेट्रोल दोनों में फोर पॉइंट फोर परसेंट की रेटिंग है कस्टमर रेटिंग।
पॉइंट फोर परसेंट की कस्टमर रेटिंग मिल जाती है। आपको nine point eighty nine lakh से ये कार शुरू हो जाती है। इसका इंजन ऑप्शन आपको बहुत सारे मिल जाते हैं डीजल पेट्रोल में। इसका इंजन चालू होता है fourteen point ninety three C C से सेवनटीन पॉइंट एट किलोमीटर का माइलेज इसमें आपको बहुत सारे ट्रांसमिशन मिल जाते हैं, जैसे कि आईएमडी ट्रांसमिशन हो गया डीजीसी ट्रांसमिशन हो गया, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन हो गया, सीवीटी ट्रांसमिशन, बहुत सारे ट्रांसमिशन मिल जाते हैं। इसके बाद इसके लुक्स की बात की जाए तो ये बहुत ही अच्छी दिखती है। इसका जो फ्रंट हेडलैम्प का सेटअप है बहुत ही अच्छा दिखता है। ग्रिल का सेटअप जो इसमें भी टाइगर नोज ग्रिल यूज की गई बहुत अच्छे। इंटीरियर में भी आपको बहुत अच्छे लग्जरियस फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि ट्वेल्व पॉइंट एटीन इंच की स्क्रीन हो गई, alloy wheel G T line variant के एलॉय व्हील तो एक नंबर आते हैं, बहुत ही दिखते हैं। उसके बाद आपको इसमें मिल जाते हैं जैसे कि पंद्रह लाख के अंदर बहुत ही अच्छी और स्ट्रांगली सजेस्टेड कार है ये, बहुत ही अच्छी कार मिल जाती है आपको पंद्रह लाख के अंदर। ये किया सेल्टोस एक बहुत ही हार्ड कॉम्पिटिटर मिल गई है एसयूवी सेगमेंट में। जब से लॉन्च हुई थी एक साल, पूरा एक साल ये टॉप टेन की लिस्ट से नहीं उतरी थी 2019 में। अभी भी top telling top ten selling SUV की लिस्ट में अभी भी कार मौजूद है। देखते फिर हमारी नेक्स्ट कार कौन सी है।
This Tata Nexon Tata Nexon एक बहुत ही अच्छी मिनी एसयूवी सेगमेंट की कार है। ये तो फाइव स्टार लेके आने वाली फर्स्ट इंडियन safest एसयूवी थी। इसमें आपको बहुत सारे अच्छे फीचर मिल जाते हैं। चलिए इसकी प्राइसिंग देखते हैं। Six point ninety nine lakh rupees से शुरू हो जाती है। Engine specification eleven hundred and ninety nine C C का इंजन मिल जाता है। ट्वेंटी टू किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मिल जाता है पेट्रोल डीजल दोनों में। इस सेगमेंट की बेस्ट मिनी एसयूवी है ये, मैं तो कहता हूँ मेरा ओपिनियन, क्योंकि इसका इंटीरियर हो गया, मुझे तो बहुत पसंद है इंटीरियर है इसका। इसके बाहर के बाहर के लुक्स भी बहुत अच्छी, जैसे कि बेस में वेरिएंट से आपको डीआरएल मिल जाती है, chrome black piano finishing grille. ये पहले एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी है जिसमें ईवी वेरिएंट भी आ गए, इलेक्ट्रॉनिक वेरिएंट। आपको इसमें एलॉय भी बहुत अच्छे मिल जाते हैं। ड्यूअल टोन कॉम्बिनेशन कार है, जैसे वाइट ब्लैक हो गया, रेड रेड वाइट हो गया, बहुत ही अच्छे कलर्स मिल जाते हैं आपको। और इसमें आपको टर्न रिस्पॉन्स सिस्टम जैसे एक बहुत ही अच्छा फीचर आ जाता है कार में। इसके बाद आपको दो इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं और छत्तीस वेरिएंट मिल जाते हैं इस कार में। चलिए फिर हमारी नई कार देख, बहुत ही अच्छी कार है ये। नई कार है हमारी मारुति एस्प्रेसो। एस्प्रेसो में आपको बहुत अच्छे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि ये चालू हो जाती है तीन पॉइंट सत्तर लाख रुपीज़ से और nine hundred ninety eight C C का इंजन है, thirty one point two kilometre का माइलेज इसका के जी में, जैसे कि मतलब C N G C N G K G में काउंट किया जाता है। इसलिए आपको इस कार में बहुत अच्छे फीचर मिलते हैं, जैसे कि ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक वेरिएंट मिल जाता है। आपको अगर अल्टो पे नहीं जाना है और अल्टो छोड़ के लेवल आगे जाना है और, और ना तो वैगनार पे जाना है, फिर एस्प्रेसो बहुत अच्छी कार है आपके लिए। मतलब सिटी ड्राइव के लिए तो एस्प्रेसो को मैं hundred out of hundred marks देता हूँ। हाँ, इसने बिल्ड क्वालिटी में बहुत मार खाया है, जैसे कि zero star in child safety and zero star in
एडल्ट सेफ्टी, इसलिए मैं ये आपके लिए कंसिडर नहीं कर सकता, पर ये टॉप सेलिंग की लिस्ट में इसलिए बता दी। नेक्स्ट है हमारी M P V Ertiga. Ertiga भी एक बहुत हाई सेलिंग व्हीकल है। चलिए इसकी प्राइस रेंज भी देख लेते हैं। Seven point fifty nine lakh rupees से शुरू हो जाती है। Fourteen hundred and sixty two C C का इंजन है, seventeen point ninety nine kilometre का माइलेज है। पेट्रोल और सी एन जी दोनों वेरिएंट्स में आ जाती है, डीजल नहीं आता। अर्टिगा अर्टिगा एक सच में अच्छी कार है। इसमें आपको सेवन सीटिंग कैपेसिटी मिल जाती है, कम बजट की सेवन सीटर कार है। इसमें आपको सी एन जी पेट्रोल दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं, वेरिएंट्स भी बहुत सारे मिल जाते हैं। जो प्रीवियस वाली अर्टिगा थी इससे ये थोड़ी सी बड़ी है, थोड़ी अच्छी है बहुत, और बहुत चेंजेस हुए कार में, जैसे इंटीरियर में भी चेंजेस, एक्सटीरियर में चेंजेस। इंटीरियर में आप देख सकते हैं बहुत चेंजेस हुए, जैसे कि वुडन और वाइट ब्लीच फिनिशिंग में इंटीरियर आने लगा है। कलर्स भी आपको बहुत मिलने लगे हैं इस कार में। अभी ये कार के में चेंजेस हुए, सबसे अच्छे चेंजेस जैसे कि इसके फ्रंट हेडलाइट और रेयर हेडलाइट में चेंजेस हुए, बहुत ही अच्छे चेंजेस। आपको फिफ्टीन के फिफ्टीन फिफ्टीन के टायर्स और एलॉय साइज़ मिलने लगे। उसके बाद आपको फॉग लैम्प्स मिलने लग गए। ग्रिल तो हर वेरिएंट में सेम होती।
टेंथ।
और न्यू कार है maruti Eeco. maruti Eeco एक टेन नंबर की बेस्ट सेलिंग वैन है, मतलब ये टॉप ट्वेंटी के list, top ten selling list में हर बार आती है। पूरे ट्वेंटी ट्वेंटी के ईयर में ये टेंथ नंबर की कार है जो इतनी सेल हुई है, मतलब वैन है जो इतनी सेल हुई है। ये कार आपको मिल जाती है थ्री पॉइंट एटी लाख रुपये से। Eleven hundred and ninety six C C का इंजन आ जाए, ट्वेंटी पॉइंट एट किलोमीटर। ये आपको पेट्रोल और सी एन जी दोनों में मिल जाती है। बहुत ही अच्छी है। इसमें तीन वेरिएंट आते हैं, जैसे कि कैरेज वेरिएंट, उसके बाद एक सेवन सीटर वेरिएंट आता है और एक फाइव सीटर वेरिएंट आता है। इसमें आपको बूट स्पेस हो गया बहुत अच्छा मिल जाता है, एक एयर बैग और बाकी सब फीचर आ जाती है। मुझे तो बहुत पसंद है इतनी प्राइस में। आपको ये टॉपिक कैसा लगा मेरा top ten cars of best selling in twenty twenty, आपको कैसा लगा ये टॉपिक प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट करके। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को अगर आपको ऐसे ही न्यू न्यू नोटिफिकेशन चाहिए, न्यू न्यू न्यूज़ चाहिए कार के लिए, मुझे प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए। आपको लाइक अच्छे लगे तो डिसलाइक कर सकते हैं, आपको अच्छा नहीं लगा तो आपकी मर्जी है। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट में बताइए मुझे क्या डिसलाइक लगा। Okay bye.